आज के क्लास में हम कुछ ऐसे शब्दों को पढ़ेंगे जो कि जरूरी तो हैं लेकिन कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं जब आप उनका इस्तेमाल करने जाते हैं, और ये कंफ्यूजन लंबे समय तक बनी रहती है तो आपको डिसाइड करने में डिफिकल्ट होता है कि यहाँ पर ये यूज करें या ना करें या कोई और शब्द यूज करें। अल्टीमेटली आप अंग्रेजी नहीं बोल पाते हो, रिजल्ट यही होता है। ये कंफ्यूजन आज की क्लास के बाद आपको नहीं होगी। क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy. सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा अगर नए हैं इस चैनल पर, और आगे और ऐसी क्लासेस आप चाहते हैं कि आपके पास आए जो आपकी अंग्रेजी को मजबूत बनाए। क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो शब्द है वो है ऑन। ठीक है, इसका मतलब होता है पर। क्या मतलब होता है? पर। जैसे कैसे एग्जाम्पल्स में कैसे इसको यूज करेंगे, जैसे किताब मेज पर है या बुक मेज पर है, इसका सिंपल ट्रांसलेशन हो जाएगा कि the book is on the table. The book is on the table. ठीक है, ये तो हमने यूज कर लिया कि चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको ऑन के साथ अगर एक छोटी सी चीज आप याद रखोगे, छोटी सी छोटी सी इसको ट्रिक कह लो, ये अगर याद रखोगे तो ऑन को आगे देखो, मैंने तो एक एग्जाम्पल दिया ना, बहुत ज्यादा तो क्या मैं चार एग्जाम्पल दे दूंगी, पांच एग्जाम्पल आपको समझा दूंगी, बट उससे कंफ्यूजन तो नहीं दूर होगा आपका। अल्टीमेटली आपको अंग्रेजी बोलते वक्त आपको इसका इस्तेमाल करना है, राइट right? मैं तो बोल रही हूं ना, मैं पढ़ा रही हूं, मेरा काम है पढ़ाना, आपको नॉलेज देना। आप उस नॉलेज को गेन करते हो, फिर उसको इस्तेमाल करते हो। ठीक है, तो आपको अगर मैं छोटी सी ट्रिक एक बता दूं कि भाई इसको देख लेना तो ऑन का यूज कर लेना, तो आपके लिए ज्यादा आसान हो जाएगी। फिर ये ट्रिक जो है दुनिया के किसी भी मतलब पर्टिकुलरली इस तरीके के वाक्य में यूज हो जाएगा, है ना। तो आप याद रखना, ऑन आप उस पर्टिकुलर वाक्य में यूज करोगे जहां पर आप दो चीजों के टच होने की बात कर रहे हो, जब कोई चीज जो है वो आपस में टच करे। जैसे हमने कहा किताब मेज पर है, ठीक है, तो किताब की सरफेस और टेबल की सरफेस दोनों एक दूसरे से सटी हुई है, है ना, टच कर रही है दोनों एक दूसरे को, तो यहां पर ऑन का यूज जो है वो बराबर से है, वो सही है, और आप ऐसी ही सिचुएशंस में ऑन का यूज करेंगे। अब है ओवर, जिसका इस्तेमाल होता है ऊपर या के ऊपर, ऐसी जगहों पर। ठीक है, तो हम हमने क्यों नहीं कहा the book is over the table, क्यों नहीं कहा हमने? क्योंकि किताब जो बुक टेबल के ऊपर ही तो है। The book is over the table हमने क्यों नहीं कहा? क्यों? क्योंकि हमें ये वाली ट्रिक पता थी।
कि हमें पता है कि भाई जब दो चीजों का सरफेस टच करे तो हमें ऑन का यूज करना है, ओवर का नहीं। तो भाई ओवर, ओवर कहां पर यूज करेंगे, ऊपर या के ऊपर? मैंने कहा पंखा मेरे सिर के ऊपर है, the fan is over my head, पंखा मेरे सिर के ऊपर है, the fan is over my head. तो यहां पर ऑन क्यों नहीं कहा? क्योंकि पंखा मेरे सर को छू थोड़ी ना रहा है। ओवर के लिए क्या ट्रिक यूज करेंगे? सिंपल, जब कोई दो चीजें आपस में टच ना कर रही हो तो ओवर का यूज करेंगे। सिधाई में आपके सर के ऊपर हो और वो एक दूसरे को टच नहीं कर रही हो, ठीक है। फिर है अबव, जिसका मतलब होता है ऊपर या से ऊपर। अब कंफ्यूजन आती है अबव यूज करें कि ओवर यूज करें, है ना। द स्काई इज, आकाश हमारे सर के ऊपर है, the sky is above our head. तो हमने यहां पर क्यों नहीं बोला the sky is over our head? भाई यहाँ पे भी किसी सतह के ऊपरी सतह की बात हो रही है। जब ट-, जब टच स्काई, आसमान भी तो टच नहीं कर रहा ना आपके सर को, तो ओवर यूज कर सकते हैं? जवाब है नहीं। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि किसी सतह के ऊपरी स्तर के ऊपर अगर कोई चीज है और, अम, कहीं ना कहीं डिस्टेंस वाइज कह लीजिए या, अम, you know जगह वाइज कह लीजिए, वो बड़ी है, है ना, तो अबव का यूज करते हैं। आसमान जो है वो बड़ा है, बहुत बड़ा है, है ना, तो वो मेरे सर की तुलना में बहुत बड़ा है, मेरे सर के ऊपर के सरफेस से काफी दूर है, तो ऐसी सिचुएशंस में अबव का यूज करेंगे। अपॉन का मतलब भी होता है के ऊपर, राइट। तो यहां पर हमने ऑन नहीं यूज करा, ओवर नहीं यूज करा, अबव नहीं यूज करा, अपॉन यूज क्यों करेंगे इस टेप, इस एग्जाम्पल पर कि बिल्ली टेबल के ऊपर कूदा, the cat jumped upon the table. क्यों करा भाई? ओवर द टेबल बोल सकते थे, अबव द टेबल बोल सकते थे, ऑन द टेबल बोल सकते थे। अपॉन एक नए शब्द का यहां पर क्यों जरूरत पड़ा? क्यों? क्योंकि इसकी ट्रिक ये है कि यह भी दो चीजों की बात करता है, पर दोनों चीजों में से कोई एक चीज जो है वो गति में है, मतलब उसमें मोशन है, और वो दौड़ के आकर के उस चीज को हिट कर रही है, दूसरे वाले चीज को हिट कर रही है, तो अपॉन का यूज करेंगे। यहां पर बिल्ली जो है वो दौड़ के आई और टेबल के ऊपर कूद गई, तो जम्प्ड अपॉन द टेबल का यहां पर यूज करेंगे, ठीक है। यही वो कंफ्यूजन है ना जो आपको जिंदगी भर, मैंने तो देखा है अच्छे अच्छे लोग जो अंग्रेजी बोलते हैं, प्रॉपर बोलते हैं, फ्लुएंट भी बोलते हैं बहुत हद तक, लेकिन उनको ये बेसिक डिफरेंस नहीं पता। तो बेसिक डिफरेंस नहीं पता होगा तो अंग्रेजी नहीं बोल पाओगे, बोल पाओगे गलत बोलोगे, है ना, गलत नहीं बोलना है अपने को। अगला शब्द है इन, जिसका मतलब होता है में। पून-, मोना पुणे में रहती है, मोना लिव्स इन पुणे, है ना, आपने सीमित कर दिया जगह, तो वहां पर इन का, और वो सीमित जगह के अंदर की आप बात कर रहे हो, तो इनका यूज होगा। फिर इनटू, इन है तो इनटू का यूज क्यों हुआ? इनटू कहां पर यूज करेंगे? मेंढक कुएं में कूद गया, हमने कहा the frog jumped into the wall, well sorry, है ना। तो वेल भी तो एक जगह है, सीमित है, उसके अंदर मेंढक कूद गया तो कह सकते हैं the frog jumped in the in the well, कह सकते हैं ना? नहीं कह सकते हैं। क्यों नहीं कह सकते हैं? क्योंकि इनटू का इस्तेमाल आप उस जगह पर करते हैं जब कोई चीज किसी एक चीज से किसी दूसरी चीज के अंदर चली जाए, यानी कि उस चीज का जो सरफेस एरिया है, जो उसके आसपास का माहौल है, जो उसके आसपास का एनवायरनमेंट है, वो चेंज हो रहा हो अगर, तो इनटू का यूज करेंगे। इसीलिए get into the car, come into the room, the frog jumped into the well. इसीलिए तीनों ही सूरतों में मैंने जो एग्जाम्पल आपको दिया, वहां पर आसपास का जो माहौल है वो बदल रहा है। मेंढक जो है जमीन पर था और अब वो पानी में चला गया, तो उसके सरफेस का बदलाव हुआ, उसके माहौल का बदलाव हुआ, तो इनटू का इस्तेमाल हुआ, ना कि इनका। फिर है ऑफ, जिसका इस्तेमाल होता है का, के, की। अगर हिंदी वाक्य में यूज कर रहे हैं तो ऑफ का इस्तेमाल करेंगे। जैसे उन्होंने उसका मजाक उड़ाया, they made fun of him. By इस्तेमाल होता है द्वारा, के द्वारा, से या के जरिए से, है ना। जहां पर आप किसी मीडियम का यूज करते हैं, किसी जरिए का यूज करते हैं, किसी एक जगह से दूसरी जगह पर या तो पहुंचने के लिए या तो किसी काम को करने के लिए, वहां पर बाय का यूज करते हैं। जैसे वह बस द्वारा आया, तो हम लोग ये तो नहीं कहते, हम कहते हैं बस से आया। तो उसने बस का इस्तेमाल किया एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचने के लिए, तो ही केम बाय बस। के लिए इस्तेमाल होता है फॉर का, ये उसके लिए है, दिस इज फॉर हिम। इसीलिए या बहुत इस्तेमाल करते हैं सो का। देखो सो एक ऐसा शब्द है जिसका इस्तेमाल आप रीजन देने के लिए करते हैं, है ना, कि हाँ इसकी वजह से ऐसा हुआ, या फिर आप जोर डालने के लिए करते हैं। कैसे करते हैं देख लो। इसीलिए वह रोया, सो ही क्राइड, वो गिर गया इसीलिए वो रोया, राइट। तो हमने क्या यहाँ पर रीजनिंग दी कि गिरा ना, उसका रिजल्ट क्या हुआ, वो रो रोया, है ना, तो सो का इस्तेमाल किया, रिजल्ट बताने के लिए हमने इसका इस्तेमाल किया। वहीं पर मैं बहुत खुश हूं, आई एम सो हैप्पी, कहते हैं आई एम सो हैप्पी, है ना। यहाँ पर हमने खुशी के ऊपर जोर डालने के लिए सो का इस्तेमाल किया।
क्लियर? दोनों यूजेज बता दिए। बारे में या के बारे में अबाउट का यूज करते हैं, ठीक है। ये जगह के बारे में हो, आपके बारे में हो, सामान के बारे में हो, सिचुएशन के बारे में हो, किसी के भी बारे में जब बात करेंगे तो अबाउट का यूज करेंगे। मुझे अपने शहर के बारे में बताओ, tell me about your city. शहर के बारे में बताओ, tell me about your city. जैसा, जैसे, एज का यूज करेंगे। जैसा मैं कहता हूं वैसा करो या जैसा मैं कहता हूं करो, do as I से। तो आपने दोबारा से रिपीट नहीं किया जो कहा, आपने सिर्फ एज लगाया और सामने वाला समझ गया कि किस चीज की बात आप कर रहे हो, है ना। तो ऐसे सिचुएशंस में एज का यूज करते हैं। विदीन, के अंदर, के भीतर या अंतर्गत, है ना। आप लिमिट जब बांध के बात करें किसी काम को करने की, कहीं जाने की, किसी सिचुएशन को डील करने की, किसी चीज के बारे में बताने की, जब लिमिट डिसाइड हो जाती है तो विदीन का यूज होता है। मैं इस काम को चार दिनों के अंदर पूरा करूंगा, चार दिनों की लिमिट बांध ली। हमने कहा I will finish this work within four days. चार दिन में पूरा करूंगा, इन फोर डेज नहीं होगा क्योंकि चार दिन है तो विदीन ही लगेगा। क्लियर? अंडर इस्तेमाल होता है नीचे, के नीचे या अधीन, है ना। किसी चीज की लोकेशन बताने के लिए कि वो नीचे है ऊपर है, नीचे है तो अंडर का यूज करेंगे। बिल्ली मेज के नीचे है, the cat is under the table. अधीन, अधीन का मतलब क्या होता है? जिसका जो जूनियर हो आपसे बेसिकली, है ना, जो अंडर में हो, है ना, अंडर में हो, अधीन हो, वो डिपेंडेंट हो एक तरीके से आपके ऊपर। जैसे वो मेरे अधीन काम करता है, ही वर्क्स अंडर मी। जैसे मान लो आप आम, कोई अफसर है, उसके नीचे जो, जैसे मान लो आम, किसी ऑफिस का कोई मैनेजर है, तो वहां पे जो बाकी सारे स्टाफ है वो उसके अंडर है, वो उसके अधीन है, है ना, वो उसको रिपोर्ट करते हैं जा करके, तो वो उसके अंडर में काम करता है, ठीक है। मतलब वो उनके उस, उस बंदे, उस मैनेजर के अंडर में वो बाकी का पूरा स्टाफ काम करता है, ठीक है। फिर है बीनीथ, इसका मतलब भी होता है नीचे के नीचे। तो हमने चाबी मेरे तकिए के नीचे है, the keys are beneath my pillows. हमने क्यों नहीं कहा the keys are under my pillows? क्यों नहीं कहा? कह सकते हैं क्या? नहीं कह सकते, गलत हो जाएगा, है ना। मतलब वर्ड प्लेसमेंट वाइज ये गलत हो जाएगा। देखो कहने का तो लोग कुछ भी कहते हैं, कुछ भी कहते हैं, ठीक है, बट हम लोग जो पढ़ रहे हैं सही पढ़ेंगे, गलत नहीं पढ़ेंगे, ठीक है।
तो बिनीथ का यूज आप तब करते हैं जब एक चीज दूसरे चीज के नीचे तो हो और एक दूसरे में टच कर रहा हो, सरफेस में टचिंग हो, ठीक है। जैसे किसी चीज के नीचे होना और वो उस चीज को छूती हुई हो। जैसे चाबी अगर आप तकिए के नीचे रखोगे तो चाबी और तकिए में संपर्क बना, वो चीज एक दूसरे को टच कर रही है, छू रही है, तो बिनीथ का यूज कर लो, राइट। फिर है ऑफ, जिसका मतलब होता है बंद। लाइट बंद कर दो, स्विच ऑफ द लाइट। बंद जो है, छुट्टी, ऑफ का इस्तेमाल छुट्टी के लिए भी होता है। जैसे मेरा आज ऑफ है, मतलब काम बंद है, मतलब छुट्टी है, ठीक है। ऐसे भी बहुत यूज होता है, इसीलिए बता दिया। दौरान के दौरान इस्तेमाल होता है ड्यूरिंग। वह पढ़ाई के दौरान सो गया, he slept during the study. अब ये कैसे यूज करेंगे, है ना, ये समय को सूचित करने के लिए इस्तेमाल होता है। समय को सूचित, कौन से समय को सूचित? एक समय जो किसी एक पर्टिकुलर काम को निर्धारित, इस, किसी एक पर्टिकुलर काम को करने के लिए निर्धारित था, लेकिन उस काम के दौरान, उस काम के बीच में कोई और काम आपने कर दिया, ठीक है। जैसे पढ़ने के लिए मान लो आठ से दस का समय है और आठ दस, आठ से दस के बीच में आप सो गए, तो आप पढ़ते पढ़ते सो गए होंगे, हो सकता है, तो आप पढ़ाई के दौरान सो गए, क्योंकि वो समय जो था वो आपकी पढ़ाई का था, उस वो चलते चलते में ही आप सो गए, है ना। एक्सेप्ट के सिवा, के सिवा या को छोड़कर। स्कूल रविवार को छोड़कर हर दिन खुलता है, the school opens every day except Sunday, है ना। मतलब एक्सेप्ट कहाँ यूज करते हैं, जहाँ किसी चीज को छोड़ करके आपको बात करनी हो, और जिस चीज को छोड़ रहे हो उसको एक्सेप्ट के बाद लगाएँगे। हमने यहाँ पर संडे को छोड़ छोड़ना था तो एक्सेप्ट के बाद हमने संडे लगा दिया, ठीक है। बिहाइंड, पीछे या के पीछे, वह बस मेरे पीछे था, he was just behind me. With, साथ, के साथ या साथ में। मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता हूं, I play with my friends. ये हमेशा साथ वाले वाक्यों में विथ का ही यूज होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन वाली जगह ऐसे बनती नहीं है, ठीक है। आ, किसी के साथ, किसी के भी साथ की आप बात करें, किसी भी सिचुएशन में बात करें, विथ का ही इस्तेमाल हम लोग करते हैं, यहाँ पे कोई कंफ्यूजन वाली जगह नहीं है। फ्रॉम इस्तेमाल होता है से का, वह दिल्ली से आया है, he has come from Delhi. Between इस्तेमाल होता है बीच में या के बीच में, और ये सिर्फ दो चीजों के बीच में बात करता है। दो व्यक्ति हो सकता है, दो चीजें हो सकती हैं, जो सिचुएशन, दो सिचुएशन हो सकता है, दो दिन हो सकता है, वट एवर इट इज, है ना। दुकान दोपहर एक बजे से तीन बजे के बीच बंद रहती है। The shop is closed between one P M and three P M. उसी जगह पर दो से अधिक लोगों के बीच में बात करनी हो तो अमंग का यूज करेंगे। मैं दस लोगों के बीच में था, I was among ten people.
ऐसा या ऐसी सच Word का यूज करते हैं। ऐसी बातें अच्छी नहीं है, such things are not good. और सच थिंग्स मतलब सामने वाले को अंडरस्टूड है आप किस चीज की बात कर रहे हो। कुछ इस्तेमाल करते हैं सम का, मेरे पास कुछ समय है, आई हैव सम टाइम। वही या समान यूज करते हैं सेम का, मेरे पास वही किताब है, I have the same book. कभी इस्तेमाल करते हैं एवर का, क्या कभी आपने पढ़ा है, हैव यू एवर रीड, ठीक है। तो चलिए, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने कुछ ऐसे शब्दों को पढ़ा जो आता तो हमें है लेकिन कंफ्यूजन हमेशा बनाए रखता है। अल्टीमेटली कंफ्यूजन में आप बोल नहीं पाते हो, फिर आप नॉर्मल अपनी लैंग्वेज बोल के ही निकल जाते हो। अंग्रेजी बोलने का सपना जो है वो पूरा नहीं हो पाता या कहीं ना कहीं अधूरा सा रह जाता है। क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताओ, अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy. सब्सक्राइब करते वक्त बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। हमारी कोर्सेज अवेलेबल है हमारी ऐप पर, इंग्लिश रीडिंग की, ग्रामर की, स्पोकन की, राइटिंग की और ई बुक्स हमारे पास अवेलेबल हैं। Sanreeti English Academy ऐप का नाम है जो कि गूगल प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा। डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिएगा। कोई दिक्कत हो तो इस नंबर पर बात कर लीजिएगा व्हाट्सएप मैसेज करके कि मुझे ये वाली दिक्कत आ रही है, मुझे ये वाले कोर्स में एडमिशन लेना है, मैं नहीं ले पा रहा हूं या नहीं ले पा रहा हूं इन केस, है ना। ई बुक्स हमारी इस वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं। ये पीडीएफ वाली किताबें हैं तो इनको डाउनलोड करना पड़ता है, चाहे कहीं से भी लें, ऐप से लें या वेबसाइट से लें। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। रोज की क्लासेस आपको आपके मोबाइल पर डिलीवर करी जाती हैं, चाहे आपके पास समय हो तो उसी वक्त उसी मोमेंट पे देख लें, नहीं तो सेव करके रख लें, बाद में आप कभी भी इसको अटेंड कर सकते हैं। चलिए मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.